आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। बात करेंगे चार स्टॉक्स जो आज बहुत तेज चर्चा में है, प्राइस मूवमेंट काफी अच्छा हुआ है। Voltas, Zensar, Laxmi Organic and Bandhan Bank. इन चारों के बारे में क्या है हमारी बाय और सेल की रिकमेंडेशन, कहां पर खरीदे और कहां पर प्रॉफिट बुक करने का शॉर्ट टर्म का और लॉन्ग टर्म का व्यू इस वीडियो में बात की जाएगी। आइए चलकर शुरुआत करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें, आनंद राठी ने Voltas को बाय का टारगेट दिया है एक हजार चार सौ रुपए के आसपास। तो करंट मार्केट प्राइस से करीब पंद्रह परसेंट का ऑब्जेक्टिव रखा है इन्होंने, एक साल का टाइम होराइजन। आपको शायद पता ही हो, एफ आई आई इसमें शानदार होल्डिंग रखते हैं, चौबीस परसेंट के आसपास होल्डिंग है और डी आई आई करीब तीस परसेंट के आसपास होल्डिंग रखते हैं इसमें। तो Voltas का शेयर, आइए जरा चलकर सबसे पहले Voltas का हम भाव देखते हैं। तो Voltas काफी अच्छा बाउंस बैक दिखाया है अपने इस सपोर्ट के लेवल से। वन वन फाइव जीरो एक अपने चार्ट पर मार्क करके रखिएगा। जब भी आपको इस लेवल के आसपास ये स्टॉक मिले तो इसको अपनी आंख बंद कर कर खरीद सकते हैं। यहां पर बहुत बढ़िया सपोर्ट है ग्यारह सौ पचास के आसपास। तो ग्यारह सौ पचास का एक लेवल है जो आपको हमारे हिसाब से एक once in a life time opportunity मिलेगा इसको खरीदने के लिए। अब जो लोग यहां पर रैली में मिस कर चुके हैं, जिन लोगों ने खरीदा हुआ है वो बाय करके रखिए, और अगर दोबारा से कभी इसकी अपॉर्चुनिटी, देखिए क्यों कह रहे हैं, समझने की कोशिश कीजिएगा। एक बार यहां पर multi support, multi time support है, टाइम टेस्टेड सपोर्ट है, पहली बार, दूसरी बार, तीसरी बार, चौथी बार और पांचवी बार, पांच बार का इंसिडेंस हो चुका है, एक बार भी कैंडल की बॉडी इसके नीचे नहीं आई है। तो जब भी आती है यहां पर F I I, D I I इसको खरीदना शुरू कर देते हैं। और हमारे हिसाब से अगर आप इसको अपने पोर्टफोलियो में बना के रखें तो हमारा टारगेट दो हजार रुपए का है दोस्तों। तो इसको बहुत जल्दी बनाइए, अपने पोर्टफोलियो में ऐड करके ट्रायंगल पैटर्न में इंप्लीमेंट कीजिएगा और ये आपको एक मल्टी बैगर रिटर्न देगा हमारे हिसाब से Voltas का स्टॉक। तो अब दूसरा स्टॉक हमारे पास है Zensar का। Zensar का प्रॉफिटेबिलिटी थोड़ी कम हुई है, सात दशमलव आठ प्रतिशत के आसपास प्रॉफिटेबिलिटी आई है, जो कि यहां पर इक्यानवे करोड़ थी पहले कंपैरिजन में अगर हम बात करें तो। तो अट्ठानवे करोड़ से गिरकर इक्यानवे करोड़ हो गई है। रेवेन्यू हालांकि बढ़ा है, रेवेन्यू इक्कीस परसेंट के आसपास बढ़ा है। रेवेन्यू की क्वांटम देखेंगे तो रेवेन्यू एक हजार एक सौ करोड़ के आसपास का रेवेन्यू है कंपेयर टू नौ सौ छह करोड़ के। तो यहां पर बीस परसेंट का रेवेन्यू का इजाफा हुआ है, बट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स थोड़ा कम हुआ है, जिसकी वजह से मार्केट ने थोड़ा सा प्रेशर बना हुआ है Zensar पर। तो देखिए यही हुआ है, जब रिजल्ट आने के बाद में इसने ये अब फिर से अपने सपोर्ट के आसपास आ गया है। अगेन ये एक ऐसा स्टॉक है, अगर आप टेक्नोलॉजी सेक्टर में अभी तक निवेश नहीं किए हैं तो ये आपके पोर्टफोलियो में जरूर होना चाहिए। और इसका भी जो हम लेवल बता रहे हैं 355 का लेवल आपके लिए एक बहुत ही अच्छा लेवल रहेगा, जिसको आप अपने पोर्टफोलियो में जरूर ऐड करना चाहें तो ये आपके लिए लेवल रहेगा 350 का। यहां पर कई बार टाइम टेस्टेड सपोर्ट आ चुकी है जो इसको एक मल्टी बैगर बना देगा 355 के आसपास अगर आपने तो बहुत क्लोज है अपनी सपोर्ट के आसपास। अगर थोड़ा लंबे टाइम का होराइजन देखें तो देखिए 350 से लेकर 355 तक का रेंज ये काफी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहेगा। यहां पर पहले रेजिस्टेंस हुआ करता था और एक बार जैसे इसने तोड़ा तो ये ऊपर तक चला गया, अब वापस इसको टच करने आया, हमारी उम्मीद है इसके नीचे नहीं जाएगा। तो ये एक बहुत अच्छा वैल्यू बाय है और अगर आप इसको अपने पोर्टफोलियो में बना के रखते हैं तो इसका थोड़ा सा लेस एग्रेसिव टारगेट हमारे हिसाब से करीब करीब 700 रुपीस का रहेगा हमारा। आपको तीन साल तक इसमें होल्ड करके रखना है। We are little less aggressive on this one in terms of target, क्योंकि अभी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में इंप्रूव होने में थोड़ा टाइम लगेगा। नए निवेशकों को बताना चाहेंगे, अपॉर्चुनिटी बहुत आएंगी मार्केट में, सारा पैसा मत लगाइए एक साथ, कुछ कैश हमेशा रखिएगा। जो लेटेस्ट खबर है, जो प्राइस मूवमेंट है, आपको चैनल पर मिलेगा। आप चाहें तो बाय सेल की रिकमेंडेशन के अकॉर्डिंग अपना काम कर सकते हैं। तो हम Voltas की बात कर चुके हैं, Zensar की बात करके आइए जरा चलकर Laxmi Organic और Bandhan Bank की भी बात करते हैं। तो Laxmi Organic का टारगेट प्राइस 535 के आसपास है और इसमें भी यहां पर अगर हम बात करें प्रमोटर के पास में 73% होल्डिंग है, जो कि एक अच्छी कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर रहेगा इस स्टॉक के लिए। अगेन ये अपने नियर टर्म सपोर्ट के आसपास आ चुका है। देखिए अभी के हिसाब से जो ये सपोर्ट लेवल बन चुके हैं इसके, ये अपने चाहे तो अपने चार्ट पर सारे सपोर्ट लेवल मार्क करके रखिएगा। 415 का लेवल बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह से काम करेगा यहाँ और करंट मार्केट प्राइस के बीच में आप चाहें तो कुछ क्वांटम इसका खरीद सकते हैं। अगर कभी मार्केट अपॉर्चुनिटी दे तो अगला सपोर्ट 385 के आसपास रहेगा, कुछ पैसा वहां पर भी खरीदने के लिए लगा के रखिएगा। We are very bullish on this stock और हमारा टारगेट अगर आप दो से ढाई साल तक होल्ड कर सकते हैं तो 1000 प्लस का रहेगा। ये आपके लिए एक मल्टी बैगर स्टॉक है। Zensar वॉल्यूम के साथ बढ़ता है तो आपको अच्छा रिजल्ट देगा। Bandhan Bank, इंटरेस्टिंगली अब Bandhan Bank का यहां पर एडलवेज ने टारगेट दिया है 348 का, जो कि एक साल का टाइम होराइजन उन्होंने बताया है और इसमें भी एफआईआई की करीब करीब 34% की होल्डिंग है, प्रमोटर के पास में महज 40% की होल्डिंग है। तो आइए जरा चलकर हम इसका भाव देखते हैं। तो पहले काफी जब हमारा एनपीए का दिक्कत हो रहा था बैंकिंग सेक्टर में, तो इसका स्टॉक काफी नीचे सपोर्ट तक चला गया था।
अब ये फिर से अपने नियर टर्म रेजिस्टेंस के आसपास आने लगा है। इसको खरीदने की सलाह हम यहां पर नहीं देंगे। ये एक स्टॉक ध्यान रखिए 300 के आसपास आपको अगर खरीदने को मिलता है तो अच्छा रहेगा। तो अभी इसको और थोड़ा शायद मार्केट में करेक्शन आए तो बैंकिंग सेक्टर थोड़ा और नीचे गिरे, 300 के आसपास आप इसको अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। और ये टारगेट आपको ट्रिपल डिजिट का दे रहे हैं 1025 रुपए का। ये हमारा एनालिसिस के अकॉर्डिंगली आपको 2 साल के अंदर ये अच्छा टारगेट रिटर्न मिलना चाहिए इस स्टॉक में जब बैंकिंग सेक्टर रिवाइव करेगा। तो ये तीनों चारों स्टॉक आपके लिए हमारी तरफ से। अगर किसी पर्टिकुलर स्टॉक का एग्जैक्ट बाइंग लेवल जानना है, शॉर्ट टर्म के टारगेट जानने हैं प्रॉफिटेबल ट्रेड करने के लिए, तो हमारे पेड मेंबर बन सकते हैं। अपना समय देने के लिए धन्यवाद और please consult your financial advisor. 5% ज्यादा किसी भी स्टॉक में निवेश मत कीजिए। ट्रेनिंग के लिए मेल ड्रॉप कीजिए। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।